Hi guys, welcome and welcome back to Minimalistic League. मेरा नाम Ashish है और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे Hair fall की प्रॉब्लम को कम कर सकते हो। आज हम Shampoo की बात करेंगे, आज हम नॉर्मल डाइट, न्यूट्रिशन, इन सब की बात नहीं करेंगे और जानेंगे वो पांच ऐसे Shampoo कौन से हैं जो एक्चुअली में काम करते हैं, जिसमें मैंने करीब दो या तीन लिया है आयुर्वेदिक और दो या तीन लिया है मैंने जिनके अंदर थोड़ा सा केमिकल है जो एक्चुअली में काम करता है, जिनका रिजल्ट थोड़ा सा फास्टर है कंपेयर टू आयुर्वेदिक वाला। ठंडियाँ आ गई हैं, ठंडियों में सबसे पहले मैंने वीडियो बनाया था कि आपके बालों से आप कैसे डैंड्रफ हटा सकते हो और ये वीडियो है कि आप Hair fall कैसे रोक सकते हो। सी दो तीन बार चार बार Shampoo लगाने से आपके बालों से Hair fall नहीं जाएगा, आपको रेगुलर उसको फॉलो करना पड़ेगा कुछ अच्छे डाइट्स के साथ, तभी आपको ये रिजल्ट दिखेगा, अदरवाइज वो वेस्ट है, नॉर्मल Shampoo जैसा ही काम करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले गाइस, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो बता दूं आपको इस चैनल पे मेंस ग्रूमिंग और मेंस हेल्थ से रिलेटेड सारे टिप और ट्रिक्स मिलते हैं। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ do consider subscribing, जिससे आपको आने वाले सारे वीडियोस टाइमली मिलती रहे। तो गाइस चलिए अपनी रैंकिंग स्टार्ट करते हैं और रैंकिंग स्टार्ट होगी पीछे से, आ, हम पीछे से जाएंगे और जो हमारे लास्ट के तीन प्रोडक्ट हैं वो है आयुर्वेदिक बेस्ड और जो फर्स्ट और सेकंड है वो है थोड़ा सा केमिकल बेस्ड, जो थोड़ा सा फास्टर काम करते हैं एज कंपेयर टू आयुर्वेदिक वाला। जो पाँचवें नंबर प्रोडक्ट आता है वो आता है इंदुलेखा का भृंगा Shampoo. प्राइस पॉइंट की बात करूँ तो आपको रफली चार सौ इक्यानवे रुपये खर्च करने पड़ेंगे और क्वांटिटी पाँच सौ अस्सी एम एल मिलती है और ये आपको आराम से दो महीने से तीन महीने कहीं नहीं जाने वाला अगर आप इसको अल्टरनेट बेस्ड पे यूज़ करते हो। छः सौ एम एल क्वान्टिटी बहुत होती है यार। और चलिए इसके अंदर मतलब क्या मेजर इंग्रेडिएंट है इसके बारे में जान लेते हैं। इसके अंदर पड़ा हुआ है भृंगराज, जो kind of natural DHT blocker माना जाता है। सिकाकाई इसके अंदर पड़ा हुआ है जो माइक्रो न्यूट्रिएंट से भरपूर होता है। सिमिलरली इसके अंदर आंवला पड़ा हुआ है जो विटामिन सी का बहुत ज़्यादा टॉप नॉच या रिच सोर्स माना जाता है, जो आपके स्किन के अंदर ब्लड फ्लो को काफ़ी ज़्यादा अच्छा करता है। रोजमेरी ऑयल जिसके अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी मानी जाती है, तो जो रीजन होता है जिसके साथ बाल जाते हैं गिरते हैं वो उसको काफ़ी हद तक मिनिमाइज करता है। अगर मैं इसके review की बात करूँ तो रफली पच्चीस हज़ार review हैं। मतलब आप ये सोच सकते हो कि मतलब मैंने कभी review नहीं दिया अमेजॉन पे, तो सौ से लेके दो सौ लोग जब एक प्रोडक्ट परचेज करते हैं तो उनमें से कोई एक बंदा जाके review देता है और वो review की बात करूँ तो review का रेटिंग फोर से ऊपर है। तो सोचो कितने लोगों का ट्रस्टेड है और कितना अच्छा रिजल्ट मिला हुआ, तभी लोगों ने इसको review किया होगा। जो फोर्थ नंबर प्रोडक्ट आता है वो आता है Kesh King की तरफ से। Kesh King का Ayurvedic anti hair fall shampoo. Quantity की बात करूँ तो आपको छः सौ एम एल मिलने वाला है, सिमिलर टू इंदुलेखा, बट इसका प्राइस थोड़ा सा कम है और आपके बजट में आएगा। ये दो सौ इकहत्तर रुपये आपको खर्च करने पड़ेंगे अमेजॉन पे इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए। इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट 21 इंग्रेडिएंट पड़े हुए हैं, जिसके अंदर एलोवेरा है, भृंगराज, आंवला, ये सारे इंग्रेडिएंट जो पहले पड़े थे आपको सब कुछ इसके अंदर मिल जाएगा। कंपनी क्लेम करती है कि आपके जो Hair fall है वो काफ़ी हद तक रिड्यूस हो जाएंगे और आपके बालों को सिल्की एंड शाइनी बनाता है। इसके अंदर पड़ा हुआ है एलोवेरा, भृंगराज, आंवला, मेथी, और इसके अलावा मजिस्ठा, लोहरा, जापा, ये सारे सब कुछ पड़े हुए हैं। इसकी भी रेटिंग की बात करूँ तो रफली सत्रह हज़ार रेटिंग है। आप सोच सकते हो कि फोर से ऊपर रेटिंग लाना, मतलब दस रिव्यू लेके आ जाओ ना और फोर से ऊपर रेटिंग लाओ तो मैं मान जाऊँगा, मतलब शायद रेयरेस्ट ऑफ रेयर होता है, लेकिन ये ऐसे प्रोडक्ट हैं जिनकी रेटिंग मतलब थ्रू आउट बरकरार रहती है। क्या जो थर्ड नंबर प्रोडक्ट आता है वो आता है बायोटिक की तरफ से। बायोटिक का bio hair fall reduction shampoo दो सौ अट्ठारह रुपये आपको खर्च करने पड़ेंगे तीन सौ चालीस एम एल Shampoo के लिए। काफ़ी अमेजिंग प्रोडक्ट है ये, सेमी ब्लेंड है बेसिकली आयुर्वेदिक का और आ, थोड़ा सा केमिकल इंग्रेडिएंट्स का। इसके अंदर पड़ा हुआ है नीम बार्क, टेसू ऑयल पड़ा हुआ है, भृंगराज प्लांट की एक्सट्रैक्ट पड़े हुए हैं, then दरहौदी रूट्स पड़ा हुआ है, रीठा पड़ा हुआ है, सजिस्टर पड़ा हुआ है एंड प्योरीफाइड वाटर क्वांटिटी के फॉर्म में पड़ा हुआ है। ग्यारह हज़ार के आसपास इसकी रेटिंग है। प्राइस मैंने आपको बता दिया। और ये भी आपको आराम से डेढ़ महीने कहीं नहीं जाने वाला, डेढ़ महीने आराम से चलने वाला है। और अब पैकेजिंग काफ़ी कूल लगती है और ये मतलब पैकेजिंग पे क्लियरली लिखा हुआ है ओशियन कैल्प, मतलब आपके बाल बहुत सॉफ्ट अच्छे से रहेंगे और anti hair fall का टैग लगा हुआ है। गाइस सेकंड नंबर पे जाने से पहले आपको बता दूं कि ये जो दोनों प्रोडक्ट आने वाले हैं ये डर्मा ग्रेड है जिनको डॉक्टर एक्चुअली में रिकमेंड करते हैं, या वो इंग्रेडिएंट इसके अंदर पड़े हुए हैं जिनको डॉक्टर बोलते हैं कि आप इससे रिलेटेड या सिमिलर Shampoo आप परचेज कर सकते हैं। आप प्रॉपरली अपना नाम लिख के देते हैं जिनको मतलब कोई उनके आसपास एम आर आता है सर ये मेरा प्रोडक्ट दिखवा दो, तो वो वाले उस ग्रेड के प्रोडक्ट हैं। तो आप बेसिकली अगर आपको डी एच टी की प्रॉब्लम है या डी एच टी की वजह से आपके बाल झड़ रहे हैं तो आप इस केस में इन दोनों के साथ जा सकते हो। आपके बाल नॉर्मल झड़ रहे हैं तो आयुर्वेदिक वाले Shampoo बहुत अच्छे से काम करेगा, लेकिन आप चाहते हो एक स्पेशलिस्ट Shampoo जिनका रिजल्ट काफ़ी अच्छा हो, काफ़ी फास्ट हो, तो आप इसके साथ जा सकते हो। क्या जो सेकंड नंबर प्रोडक्ट आता है वो आता है मैन मैटर की तरफ से। मैन मैटर का double D S T blocker shampoo, दो सौ एम एल क्वान्टिटी है और तीन सौ साठ रुपये आपको खर्च करने पड़ेंगे अमेजॉन पे। रफली तीन हज़ार के आसपास रिव्यू है। और मैं इसके मेजर इंग्रेडिएंट की बात करूँ तो इसके अंदर पड़ा हुआ है saw palmetto, top notch D S T blocker. आपको जो जितने अच्छे Shampoo मिलेंगे इसके अंदर ये आपको पड़ा मिलेगा for sure. Saw palmetto raw form में भी कंज्यूम किया जाता है, मतलब कच्चा भी खाया जाता है। और वो क्या करता है, जो आपके प्रोस्टेट ग्लैंड होते हैं उनको कंट्रोल करता है, उनको मिनिमाइज करता है और उनको अच्छे से फंक्शन करने में हेल्प करता है। इसके अंदर कैफीन पड़ा हुआ है जो आपके हेयर को क्लींज करता है अच्छे से और स्ट्रेंथन करता है फॉलिकल्स को। आर्गन ऑयल जो आपके हेयर को अच्छे से कंडीशन करता है और मॉइस्चर को बरकरार रखता है। Then biotin मतलब विटामिन बी सेवन पड़ता है जो आपके बालों में ग्रोथ में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो ये हमारे लिस्ट में सेकंड नंबर प्रोडक्ट आता है। और गाइस फर्स्ट लिस्ट में जो प्रोडक्ट है उसको मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ, mars by GHC का ये प्रोडक्ट है और इसको बोलते हैं हम hair nourishing shampoo. Price point की बात करूँ तो आपको तीन सौ उनचास रुपये खर्च करने पड़ेंगे दो सौ एम एल क्वान्टिटी के लिए। mars by GHC और इसके एक और सब्सिडरी है, क्या कहते हैं, सिस्टर कंसर्न है जिसको बोलते हैं सैटर्न बाय GHC, जो स्पेशली फीमेल के लिए डिजाइन किया हुआ है और ये स्पेशली मेल के लिए डिजाइन किया है। बट इस Shampoo को कोई भी, बीइंग अ मेल और फीमेल, आप कोई भी इसको यूज कर सकते हो। सिमिलर प्रॉपर्टी है as compare to Man Matters, लेकिन थोड़ा सा एनहेंस है, थोड़ी सी चीज़ें मतलब एडिशनल पड़ी हुई हैं। एलोवेरा पड़ा हुआ है जो आपके बालों को एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी मतलब बनाने में हेल्प करता है और सच में न्यूट्रिशन आपके फॉलिकल्स, आपके रूट्स को पहुंचाने में हेल्प करता है। कैफीन पड़ा हुआ है जो प्रॉपर क्लींस करता है। आर्गन ऑयल नरिश करता है। सिमिलरली बायोटीन हेयर ग्रोथ में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। सॉ पॉल्मेटो क्वांटिटी थोड़ी सी एडिशनल है। अगर मैं इसके review की बात करूँ तो रफली आपको 200 के आसपास review मिलते हैं। इन्होंने रिसेंटली इस प्रोडक्ट को लॉन्च किया और बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया। मतलब रेटिंग की बात करूँ तो आपको पाँच के आसपास रेटिंग मिलती है। मतलब एक सौ अड़तीस रेटिंग और पाँच सौ के आसपास मेंटेन करना is a very tough task. इन सब प्रोडक्ट के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पड़े हुए हैं, तो आप चाहो तो जाके वहां से परचेज कर सकते हो। आप चाहते हो नहीं मुझे वहां से परचेज नहीं करना तो नॉर्मली सर्च करके परचेज कर सकते हो। अच्छा, Shampoo करने के गाइस तीन प्रोसेस हैं, स्पेशली आप ठंडी में करते हो तो मेक श्योर कि आपके बालों पे गर्म पानी ना डालो, ठीक है। गर्म पानी डालते हो तो बहुत ही नॉर्मल पानी होना चाहिए और आप Shampoo अपने बालों में तब तक ना डालो जब तक बाल प्रॉपरली गीले ना है। बहुत सारे लोगों को देखा मैंने, थोड़ा सा पानी डालते हैं और बालों को वो Shampoo डाल के अच्छे से बहुत ज़्यादा रब करते हैं तो उससे बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होता है। आपको उससे बचना है। और I know गर्म पानी डाल के नहाने में बहुत मज़ा आता है, बट मेक श्योर कि अपने बालों पर ना डालो। उसके बाद जब आप बाहर निकलते हो तो बालों को टॉवेल से बहुत गंदी तरीके से रफली रब मत करो, नॉर्मली ड्राई होने दो। अनटिल अनलेस आपको ऑफिस जाना है तो हल्का सा कूल ब्रीज से ब्लोअर चला लो, और जो आपके बालों को सुखाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। लेकिन ट्रस्ट मी, अगर तीन प्रोसेस को फॉलो करोगे ना तो अगर आपको डीएचटी की प्रॉब्लम नहीं है, डीएचटी की वजह से आपके बाल नहीं गिर रहे हैं, जेनेटिक्स में प्रॉब्लम नहीं है, तो आपके बाल गिरने ऑलमोस्ट बंद हो जाएंगे। एंड मेक श्योर कि आप विटामिन सी आंवला जरूर खाओ, जरूर जब से जरूर कंज्यूम करो। सो गाइस, इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, पीस आउट।